Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching Teknoistix. Guys, बहुत देर से मेरे को एक वीडियो की रिक्वेस्ट थी चैनल के ऊपर, आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स देखे भी होंगे कि एक solar charge controller बनाया जाए या फिर MPPT solar charge controller बनाया जाए। तो आज एक वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ जिसमें एक मैं मल्टीपर्पज़ चार्ज कंट्रोलर बनाऊँगा जिसको आप सोलर के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, डेडिकेटेड वो सोलर के लिए ही है, या फिर अगर आप चाहें आपके पास कोई और पावर सप्लाई है उसके साथ आप बैटरी चार्ज करना चाहते हैं तो उसके साथ भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक मल्टीपर्पज़ होगा, एडजस्टेबल होगा, Voltage को कंट्रोल कर सकेंगे, करंट को कंट्रोल कर सकेंगे और सबसे बड़ी बात उसमें ऑटो कट भी होगा, यानी कि एक auto cut battery charger की तरह भी यह काम करेगा। तो बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाला है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो के लिए जो भी मॉड्यूल्स, जो चीज़ें हम यूज़ करने वाले हैं वो सारी यहाँ पे अभी रखी हुई हैं। जिसमें से सबसे पहले तो है ये एक बैटरी जिसको हम चार्ज करेंगे, जिसके लिए हम चार्जर बनाएंगे। ये जो बैटरी है LOOM SOLAR की तरफ से है, एटम 612 मॉडल है इसका। पर्सनली मेरे को ये बैटरी बहुत पसंद आई है। ये LOOM SOLAR की तरफ से हमें प्रोवाइड करी गई है इस वीडियो के लिए। और इस बैटरी का अगर आप वेट देखेंगे ये तकरीबन 900 ग्राम है, बहुत ही लाइट वेट बैटरी है। दिखने में ये लेड एसिड बैटरी जैसी दिख रही है बट एक्चुअल में ये एक लिथियम बैटरी है। और इसका जो चार्ज प्रोटेक्शन सर्किट है, BMS होता है, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम, वो इसके अंदर ही लगा हुआ है। इस केसिंग के अंदर सेल्स हैं जिसको कंबाइन करके ये लिथियम बैटरी बनाई गई है। और लुक में दिखने में ये बिल्कुल ही आपकी जो लेड एसिड बैटरी है उनकी तरह है। दिखने में भी बहुत अच्छा है, सॉलिड बैटरी है और यूज़ में भी बहुत बढ़िया है। LOOM SOLAR के बारे में तो आपको पता ही है, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था। LOOM SOLAR जो है सोलर पैनल्स में इंडिया का नंबर वन ब्रांड है। इनके पास सोलर से रिगार्डिंग आपको हर तरीके की चीज़ें मिल जाएंगी, चाहे आप सोलर पैनल देखना चाहते हो, बैटरीज हो, चार्ज कंट्रोलर्स हो, तकरीबन हर चीज़ इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है। कि वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप अपने घर पे सोलर सिस्टम लगवाना चाहते हैं या फिर अपने प्रोजेक्ट्स के लिए सोलर की कुछ आइटम्स परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इनकी वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट चीज़ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है हमारे प्रोजेक्ट की वो है ये buck converter. इसे मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है, 300 वाट का buck converter है। हम इस buck converter को एज इट इज़ यूज़ नहीं करेंगे। आपने बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा कि buck converter से चार्जर बना रहे हैं, एज इट इज़ यूज़ कर लेते हैं, बट हम इसको एज इट इज़ यूज़ नहीं करने वाले हैं। हम इससे कंप्लीट एक चार्जर बनाएंगे जो दिखने में भी प्रोफेशनल हो। तो उसके लिए मैंने ये एक थ्री डी बॉक्स डिज़ाइन करवाया है।
ये एक थ्री बॉक्स है जिसमें ये दो टर्मिनल लगे हुए हैं। यहाँ पे दो होल्स मैंने एलईडीज़ के लिए छोड़े हैं, यहाँ पे दो नॉब्स लगाने के लिए होल छोड़े हुए हैं। और ये जो बॉक्स है ये हमें डिज़ाइन करके दिया है ADVCADCAM, वो भी एक यूट्यूब चैनल है। वो बेसिकली ऑटो कैड और थ्री डी डिज़ाइनिंग का सारा काम ये करते हैं। तो इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप अगर आप थ्री डी डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हैं, कैड कैम का आप में इंटरेस्ट है, तो आप उस चैनल को भी विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक डिस्प्ले भी लगाई हुई है। ये बिल्कुल ऐसी डिस्प्ले है जो Voltage और करंट की डिस्प्ले होती है। हमारे चार्जर में ये इंडिकेट करेगी कि बैटरी की Voltage कितनी है और वो कितना करंट ले रही है। हर चीज़ प्रॉपर इंडिकेशन के साथ यहाँ पे चलेगी। तो इसको मैं इस बॉक्स में फ़िट करने वाला हूँ और फिट करने से पहले कुछ इसमें हम चेंजेस करेंगे। जो चेंजेस होंगे लाइक यहाँ पे जो Voltage और करंट के दो पोटेंशियोमीटर्स लगे हुए हैं, इनको हम रिप्लेस करेंगे इन बड़े वाले पोटेंशियोमीटर्स के साथ। रिप्लेस करने के बाद इन पोटेंशियोमीटर्स को मैं इस बॉक्स में लगा दूंगा इस तरीके से, ताकि जो इनका कंट्रोल है वो बाहर हमारे तरफ पास रहे। इनके आगे नॉब्स हम लगा सकते हैं जिससे हम बाहर से इनको मैनुअली Voltage और करंट को कंट्रोल कर पाएंगे। इसी के अलावा इसमें एक एलईडी लगी हुई है बीच में, अगर आप देखें तो सेंटर में एक एलईडी लगी हुई है जो कि मल्टी कलर एलईडी है। वो इंडिकेट करती है कि इस buck converter के ऊपर लोड है या फिर उस टाइम लोड नहीं है। लोड और नो लोड के लिए दो कलर की इंडिकेशन होती है। इस एलईडी को बाहर निकाल कर हम यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे मैं दो अलग अलग एलईडीज़ लगा दूंगा, एक ग्रीन और एक रेड, जो कि हमारे battery charger को इंडिकेट करेगी। जब आपकी बैटरी चार्ज हो रही होगी तो रेड कलर की इंडिकेशन होगी और जैसे ही बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी ये ग्रीन हो जाएगी। तो ये कंप्लीट हम सेटअप इस बॉक्स में बनाएंगे आज। तो सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं, इसको मॉडिफाई करते हैं, बाकी चीज़ों को मैं साइड पे रख देता हूँ और इसकी मॉडिफिकेशन का काम हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें इसमें से एलईडी को निकालना है जो कि इन कैपेसिटर्स के बीच में लगी हुई है। तो उसके जो तीन कनेक्शंस हैं वो यहाँ पे ये रहे। इन तीनों को डीसोल्डर करके हम इस एलईडी को बाहर निकालेंगे। तो चलिए इस एलईडी को बाहर निकाल लेते हैं। उसके लिए मैं इस ट्वीज़र का इस्तेमाल करूँगा एलईडी को होल्ड करने के लिए। एलईडी को पहले हम होल्ड कर लेते हैं ट्वीज़र से, उसके बाद नीचे से जो उसका सोल्डर होगा उसको मेल्ट करके एलईडी को बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ से मैंने एलईडी को होल्ड कर लिया है, इसको हम उल्टा करते हैं। ट्वीज़र पे हल्का सा हम प्रेशर देते रहेंगे, बिल्कुल हल्का सा प्रेशर देना है और यहाँ पे हमें धीरे धीरे एक एक करके डीसोल्डर करना है तीनों पॉइंट्स को। तो ये जो हमारी एलईडी थी वो बाहर आ गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एलईडी के तीन टर्मिनल्स थे, एक कॉमन ग्राउंड है, एक साइड ये एक कलर में ऑन होती है, दूसरी साइड ये दूसरी कलर में ऑन होती है। अब इस एलईडी को हमें रिप्लेस करना है नॉर्मल टू एलईडीज़ के साथ।
जो कि ये होंगी। तो इनके जो कॉमन वाले टर्मिनल्स हैं, ग्राउंड वाले टर्मिनल्स हैं, उन दोनों को हम आपस में कनेक्ट कर देंगे तो ये भी हमारे पास टू कलर एलईडी बन जाएगी। दो कलर्स होंगे जिसके तीन टर्मिनल हैं। तो यहाँ से हमें तीन वायर्स उठानी है जो कि हमारे बॉक्स में जो पैनल बनाया हुआ हमने फ्रंट पे वहाँ तक जा सके। तो यहाँ से मैं ये तीन वायर सोल्डर कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं कनेक्शन कर लेता हूँ इनका। तो ये वायर हमारी यहाँ पे कनेक्ट हो चुकी है और इसके इस एंड के साथ हम ये एलईडीज़ लगा देंगे बॉक्स में। तो इसको हम यहाँ पे भी छोड़ देते हैं। नेक्स्ट हमारे पास ये पोटेंशियोमीटर्स है जिनको हमें रिप्लेस करना है इन पोटेंशियोमीटर्स के साथ। तो उसके लिए पहले ये हमें निकालने पड़ेंगे, तो इनको भी हम यहाँ से निकाल लेते हैं। सेम प्रोसेस रहेगा, तो मैं जल्दी जल्दी से निकाल लेता हूँ। तो पोटेंशियोमीटर्स भी यहाँ से मैंने रिमूव कर दिए हैं, इनकी जगह भी मैं सेम यही वायर्स कनेक्ट करूँगा। तो इसको यहाँ पे सोल्डर कर लेते हैं और दूसरा एंड जो होगा उसका, जो हमारे बड़े वाले पोटेंशियोमीटर्स हैं उनके साथ हम कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हम सोल्डर करते हैं इसको। तो ये दोनों वायर्स यहाँ पे सोल्डर हो गई हैं। अब इनको जो हमारे पोटेंशियोमीटर्स हैं इनके साथ हम कनेक्ट कर लेते हैं। दोनों पोटेंशियल सेम वैल्यू के हैं तो आप दोनों में से कोई भी वायर अभी कहीं भी लगा सकते हैं। बाद में हम चेक कर लेंगे कि कौन सा हमें Voltage के लिए रखना है, कौन सा करंट के लिए रखना है। ये हमारे दोनों पोटेंशियोमीटर्स भी यहाँ पे सोल्डर हो गए हैं। या फिर एलईडीज़ को हम बाद में सोल्डर कर लेंगे, जितनी वायर हमें चाहिए होगी उतनी कट कर लेंगे, उसके बाद हम इसको सोल्डर कर लेंगे। तो अभी हमें इसको इस बॉक्स में फ़िट करना है। इस बॉक्स में ये डिस्प्ले पहले से मैंने लगा रखी है। ये हमारे आउटपुट टर्मिनल है। आउटपुट टर्मिनल यहाँ पे कनेक्ट करना है, यहाँ से हम इनपुट देंगे। फिट करने से पहले आपको मैं एक बार इसका वायर डायग्राम एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कौन सा कनेक्शन कहाँ पे लगना है और ये किस तरीके से कनेक्ट होगा। इसके बाद हम इसको फिट करके टेस्टिंग करेंगे। यस, हमारे पास दो मेन मॉड्यूल्स हैं जिनको हमें आपस में इंटरफेस करना है, बाकी तो कनेक्शन सारे सिंपल ही हैं। तो एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे पास वो है एक हमारा buck converter. ये हमारा buck converter है जिसको हमें इंटरफेस करना है। इसके अलावा दूसरा है हमारे पास डिस्प्ले, ये हमारी डिस्प्ले है। अब buck converter में एक तो इनपुट Voltage आएगी, तो यहाँ से मैं इनपुट Voltage मेजर कर लेता हूँ। तो हमारे सर्किट में हमारे पास तीन कलर्स की वायर्स होंगी, एक तो रेड कलर की होगी, एक ब्लैक होगी और एक येलो होगी, बिकॉज जो हमारी डिस्प्ले है उसमें तीन कलर्स हैं, तो यही तीन कलर्स यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो डिस्प्ले में से तीन वायर्स हमारी जो बारीक वाली वायर्स निकलती हैं, जिसमें से एक येलो कलर की होती है, एक रेड कलर की और एक हमारी ब्लैक कलर की वायर है। ये तीन वायर्स हैं और दो मोटी वाली वायर्स निकलती हैं, जिसमें से एक हमारी ब्लैक कलर की होती है और एक रेड कलर की। जो रेड कलर की वायर मोटी वाली ये करंट के लिए है, पतली वाली है जो Voltage के लिए है। ऐसी ये ब्लैक वाली जो मोटी वाली करंट के लिए और पतली वाली Voltage के लिए है। येलो वाली भी Voltage सेंसिंग के लिए है। अब रेड और ब्लैक का ये जो पेयर है, ये तो है इस डिस्प्ले को ऑन करने के लिए, ये इस डिस्प्ले की इनपुट Voltage है। और येलो वाली जो वायर है ये सेंस करने के लिए कि जिस टर्मिनल पे हमें मेयर करना है उस पर कितनी Voltage है। तो इस buck converter के साथ हमें इसको इंटरफेस करना है। Buck converter की भी दो आउटपुट्स हैं, एक पॉजिटिव और एक ग्राउंड। जैसे इसकी इनपुट है ये पॉजिटिव और ग्राउंड, और ये आउटपुट है पॉजिटिव और ग्राउंड। तो हमें जो लोड कनेक्ट करना है, लोड के लिए हमारे पास दो टर्मिनल्स होंगे आउटपुट के, एक पॉजिटिव होगा ये भी और एक ग्राउंड होगा। इन दोनों तक हमें कनेक्शंस पहुंचाने हैं। सबसे पहले तो जो इसका पॉजिटिव वाला टर्मिनल है वो तो डायरेक्टली हम लोड के साथ कनेक्ट कर देंगे। ये लोड है, ये तो डायरेक्टली लोड के साथ कनेक्ट हो गया। डिस्प्ले को ऑन करने के लिए पावर हमें जो देनी है वो देनी है हमें इनपुट साइड से, ताकि क्योंकि डिस्प्ले की जो मिनिमम Voltage होती है वो फोर वोल्ट होती है। अगर हमने कभी फोर वोल्ट से कम Voltage आउटपुट चाहिए हो हमें, थ्री वोल्ट चाहिए हो, तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। बट इनपुट पे तो हमेशा ज़्यादा रहेगी Voltage, इसलिए हम इनपुट से इसको पावर दे रहे हैं। तो यहाँ से पावर दे दी और इसका जो ग्राउंड वाला था इसको भी इनपुट वाले ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है। चाहे आप आउटपुट वाले ग्राउंड के साथ भी कर सकते हैं, दोनों कॉमन ही होते हैं, एक ही जगह कनेक्टेड होते हैं। ये हो गया। अब डिस्प्ले का जो ग्राउंड वाला पार्ट है, करंट वाला, करंट वाले पार्ट को आपको कनेक्ट करना है इस buck converter के ग्राउंड वाले टर्मिनल के साथ। यहाँ से इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ये जो मोटी वाली वायर थी यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी और जो इसकी पॉजिटिव वाली रेड वाली वायर थी वो आपकी कनेक्ट हो जाएगी लोड के नेगेटिव के साथ, बिकॉज जो करंट मीटर होता है हमेशा सीरीज़ में कनेक्ट होता है, तो Voltage करंट है जो यहाँ से फ्लो होकर यहाँ पहुँचेगा। ये पोर्शन हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। लोड के ऊपर ये पॉजिटिव रहेगा और ये ग्राउंड रहेगा, ये कनेक्शन हो जाएंगे। अब हमारे पास बची है ये येलो वाली वायर। हमें इस टर्मिनल के ऊपर Voltage सेंस करनी है कि यहाँ पे कितनी Voltage है, तो आप इसको buck converter के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ भी कनेक्ट कर सकते हैं, दोनों सेम ही कनेक्शन है। आप चाहे इसको यहाँ पे सोल्डर करें, चाहे आप इसको यहाँ पे सोल्डर करें, दोनों जगह पे काम सेम ही रहेगा। तो ये कनेक्शन होने हैं जो हमें उस बॉक्स के अंदर सारे बनाने हैं। तो इस इनपुट के लिए मैंने वहाँ पे टर्मिनल लगाए हुए हैं, आउटपुट के लिए वहाँ पे टर्मिनल लगाए हुए हैं, डिस्प्ले वहाँ पे लगी हुई है। तो ये बाकी सारे कनेक्शन वहाँ पे करने हैं। बेसिकली ये बाकी कनेक्शंस भी मैंने कर लिए हैं, वो भी अभी आपको मैं दिखा देता हूँ।
जो कि बॉक्स मेरा बिल्कुल तैयार है। ये पैक होने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। ये दो एलईडीज़ मैंने यहाँ पे लगा दी हैं, जैसा भी मैंने आपको बताया था। यहाँ से इनपुट टर्मिनल है और कंट्रोल के लिए ये Voltage का नॉब है, ये करंट का। इसके ऊपर आप नॉब्स भी लगा सकते हैं, बट ये भी हैंडी है, इजीली हाथ से रोटेट हो रहा है, तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। इसको बॉक्स को अगर आप ओपन करें तो आप देख सकते हैं ये सारी सर्किटरी इसके अंदर लगी हुई है। ये एलईडीज़ है, दो एलईडीज़ जैसे मैंने बताया था, एक कॉमन आ जाएगा, दो पावर की हो जाएंगी। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, ये जो सेंटर वाला पोर्शन है ये पॉजिटिव है। पहले मैंने बताया था कि सेंटर में ग्राउंड होगा, बट जो एलईडी हमने वहाँ पे निकाली है मैंने, उसको जब मैंने चेक किया सेंटर में पॉजिटिव है, बाकी दोनों साइड ग्राउंड है उसका। तो मैंने जो इन दोनों के पॉजिटिव टर्मिनल थे उनको आपस में कनेक्ट कर दिया है और जो ग्राउंड वाले थे वो साइडों पे कनेक्ट किए हैं। इसके अलावा बाकी सारे कनेक्शन सेम है। ये इनपुट के लिए buck converter को इनपुट यहाँ से आ रही है, आउटपुट के ये दो पॉइंट्स थे इसके, तो आउटपुट के ऊपर ये येलो वायर इसकी कनेक्टेड है, जो इसकी ये रेड वायर थी ये कनेक्टेड है इनपुट के साइड पे, और ये ब्लैक वायर ये भी इनपुट के साइड पे कनेक्टेड है। और जो इसकी आउटपुट थी यहाँ से रेड वायर आ रही है डायरेक्ट पॉजिटिव आउटपुट की तरफ, और जो ब्लैक वाली वायर है ये ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है आउटपुट के, और इसकी जो रेड वाली वायर थी यहाँ पे आप नीचे से देख सकते हैं, ये वाली ये हमारी आउटपुट के ऊपर कनेक्ट हो गई है, और जो दो पोटेंशियोमीटर्स हमने वायर्स निकाली थी वो यहाँ पे कनेक्टेड है। तो ये सर्किट हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसको हम बॉक्स को पैक कर देते हैं और इसकी हम टेस्टिंग करेंगे। जैसे मैंने बताया था कि ये आपका सोलर पैनल के साथ भी कनेक्ट हो सकता है, आप अगर किसी पावर सप्लाई के साथ इसको कनेक्ट करना चाहें तो पावर सप्लाई के साथ भी कनेक्ट हो सकता है। तो सबसे पहले तो आपको मैं इसको पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट करके दिखाता हूँ। और एक इंपॉर्टेंट फीचर जो इसका मुझे आपको बताना है वो है कि जिसकी वजह से हम MPPT solar chargers use करते हैं, कहा जाता है कि वो Voltage को करंट में कन्वर्ट कर देते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो इसे भी करना चाहिए, बिकॉज मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि हम MPPT solar charger बनाएंगे। तो इनपुट के ऊपर अगर मैं वन एम्पियर करंट फिक्स करके दूँ, मेरे को variable power supply से वन एम्पियर करंट दूँ, तो यहाँ पे अगर ये वन एम्पियर से ज़्यादा आउटपुट दे दे, दैट मीन्स ये प्रॉपर सही वर्क करेगा। तो चलिए इसकी टेस्टिंग करते हैं। पहले मैं आप एक लैब पावर सप्लाई के साथ इसको टेस्ट करता हूँ, आफ्टर दैट हम सोलर पैनल के साथ भी इसको टेस्ट करेंगे, बिकॉज हमारे पास जो सोलर पैनल है लास्ट वीडियो में मैंने दिखाया था 2.5 एम्पियर तक मैक्सिमम आउटपुट दे सकता है। तो हम चेक करेंगे कि यहाँ पे ये 2.5 से इंक्रीज़ करके आउटपुट हमें दे पाएगा या फिर नहीं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास ये एक लैब बेंच पावर सप्लाई है, जिसको मैंने यहाँ पे 20 वोल्ट पे सेट किया हुआ है।
और उसका जो करंट है वो वन एम्पियर मैक्सिमम किया हुआ है। यहाँ पे Voltage और करंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है 20 वोल्ट और 1 एम्पियर। अब ये सप्लाई अपने सर्किट को फेड करेंगे और चेक करेंगे कि वहाँ पे वो हमें 1 एम्पियर से ज़्यादा करंट निकाल के दे रहा है या फिर नहीं। तो ये हमने अपने सर्किट के ऊपर इनपुट कनेक्ट कर दी है और इसकी जो Voltage वाली नॉब है इसको मैं रोटेट करके आपको दिखा देता हूँ। ये मैक्सिमम 20 वोल्ट तक जा रहा है जो हमने सेट किया हुआ है और इसको भी मैं कम कर देता हूँ। जो हमारी बैटरी चार्जिंग की Voltage है 14.2 वोल्ट वहाँ पे सेट करते हैं। यहाँ पे 14.2 वोल्ट पे मैंने इसको सेट कर दिया है और इसकी जो ये करंट वाली नॉब है इसको मैंने अभी मैक्सिमम पे सेट कर दिया है। तो अभी हम इसका शॉर्ट सर्किट करंट देखते हैं। अगर मैं इसको आपस में शॉर्ट कर देता हूँ तो क्या वन एम्पियर से ज़्यादा करंट इसमें से फ्लो करता है? अगर करता है तो ये हमारा बिल्कुल सही से काम कर रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको शॉर्ट करता हूँ। शॉर्ट करते ही आप देख सकते हैं 1.5 एम्पियर तक इसमें करंट फ्लो होने लग गया है। वन एम्पियर हम पीछे से दे रहे हैं और यहाँ पे 1.5 एम्पियर फ्लो कर रहा है, यानी कि जो भी एक्स्ट्रा Voltage है उसको ये करंट में कन्वर्ट कर रहा है। जैसा कि MPPT solar chargers में होता है कि एक्स्ट्रा Voltage को वो करंट में कन्वर्ट करता है, सेम वैसे ही हमारा फंक्शन कर रहा है। तो अभी हम इसके साथ बैटरी को चार्जिंग पे लगाते हैं। इसको मैं ऐसे ही रख देता हूँ जिससे आपको इसकी डिस्प्ले दिखा दिखाई देती रहे। चार्जिंग के लिए मैं ये LOOM SOLAR की बैटरी इसके साथ कनेक्ट करूँगा। तो इन प्रॉब्स को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ये ग्राउंड के लिए और ये पॉजिटिव के लिए। ये दोनों प्रॉब्स यहाँ पे कनेक्टेड है, इनको मैं बैटरी के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। ये कनेक्ट हो गया है और इधर इसको कनेक्ट करते ही आप देखते हैं रेड लाइट ऑन हो गई है और जो करंट है वो फ्लो हो रहा है। बैटरी फुल चार्ज है तो ये कुछ ही सेकंड्स में ऑटो कट पे पहुंच जाएगी। यहाँ पे 13.9 शो कर रहा है, 14.2 तक जाना है इसको, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो हम देख रहे हैं करंट अभी 1.19 फ्लो कर रहा है और 14 वोल्ट है, 14.1 हमने 14.2 पे इसको सेट किया हुआ है और ये 2 हो गया है और अभी करंट कम होना स्टार्ट हो जाएगा। सही करंट कम हुआ, ऑटो कट हुआ, रेड एलईडी ऑफ हो गई और ग्रीन ऑन हो गई है और करंट ज़ीरो हो गया। हमारा ऑटो कट वाला सर्किट भी बिल्कुल सही वर्क कर रहा है और जो करंट बूस्ट हमें चाहिए था वो भी हमें मिल रहा है, बिकॉज बैक एंड से हम वन एम्पियर सप्लाई कर रहे हैं और ये 1.29 एम्पियर तक गया था। तो इस तरीके से हमारे चार्ज कंट्रोलर बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। इसको सेम हम सोलर पैनल के साथ भी टेस्ट कर सकते हैं।
वैसे सोलर पैनल को यहाँ पे ओपन में मैं ले आया हूँ। अभी तक धूप नहीं निकली है तो यहाँ पे जस्ट नॉर्मल लाइट है, सनलाइट है, लेकिन अभी प्रॉपर धूप नहीं निकली है। सुबह सुबह का टाइम है। इस वेदर कंडीशन में हम चेक करेंगे कि ये हमें कितनी Voltage और कितना करंट दे रहा है। तो उसके लिए मेरे पास यहाँ पे एक मल्टीमीटर है।
इस पैनल की हम Voltage चेक करते हैं कि पहले ये कितनी Voltage हमें दे रहा है। पैनल की जो वायर्स हैं वो ये आ रही हैं, तो इनको यहाँ पे हम कनेक्ट करते हैं। तो मैं Voltage के ऊपर सेट करना है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं 20.4 वोल्ट ये हमें आउटपुट निकाल के दे रहा है। अभी धूप नहीं निकली है, स्टिल यहाँ पे हमें 20.4 वोल्ट मिल रही है। अभी अगर इसका हम शॉर्ट सर्किट करंट चेक करें कि इस टाइम पे कितना हमें करंट प्रोवाइड कर रहा है, तो इस नॉब को मैं करंट के लिए इधर शिफ्ट कर देता हूँ और इसको हम करंट पे मूव करते हैं। तो यहाँ पे हमें 210 मिली एम्पियर्स इस टाइम पे ये करंट प्रोड्यूस करके दे रहा है। इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है जो 2.5 एम्पियर्स की है। अभी धूप ना होने की वजह से यहाँ पे 21 यानी कि 210 मिली एम्पियर्स हमें मिल रहा है। तो चलिए अब इस पैनल को हम अपने सर्किट के साथ कनेक्ट करते हैं इसके साथ, और देखते हैं कि इस सर्किट के बाद हमें कितना बूस्ट मिलता है। आपको जो करंट की रीडिंग है वो मैं आपको मल्टीमीटर के ऊपर ही शो करूँगा, बिकॉज इस लाइट में हो सकता है कि जो हमने डिस्प्ले लगाई है वो उसकी रीडिंग आपको प्रॉपर शो ना हो। तो चलिए इसको भी हम कनेक्ट करके देख लेते हैं। तो वैसे इस सर्किट को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है और जो डिस्प्ले है इसकी ऑन हो गई है। तो यहाँ पे 14.1 वोल्ट के ऊपर इसको सेट किया हुआ है। मे बी कैमरा में आपको ये डिस्प्ले फ्लक्चुएटिंग दिखाई दे रही होगी, बट ये बिल्कुल स्टेबल है बिकॉज इसकी एक फ्रिक्वेंसी होती है और जब कैमरा की फ्रिक्वेंसी से अगर मैच ना करे तो हो सकता है कि आपको ये फ्लक्चुएशंस दिखाई दे। तो अभी हम शॉर्ट सर्किट करंट चेक करना है हमने। तो करंट वाली नोब को मैंने मैक्सिमम पे सेट किया हुआ है और मैं मल्टीमीटर इसके साथ कनेक्ट करता हूँ। ये मैंने यहाँ पे ग्राउंड कनेक्ट कर दिया और ये पॉजिटिव। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 या 25 यानी कि 250 मिली एम्पियर्स यहाँ पे हमें मिल रहा है। वहाँ पे 210 मिल रहा था, यहाँ पे 250 मिल रहा है। थोड़ा सा इसमें बूस्ट मिला है, यानी कि हमारा जो ये सर्किट है सोलर पैनल के साथ भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। पहले पावर सप्लाई के साथ मैंने आपको दिखाया था, अब ये सोलर पैनल के साथ भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। वहाँ पे वन एम्पियर करंट था जिसको इसने 1.5 बना दिया था, यहाँ पे 200 या 210 मिली एम्पियर्स था जिसको इसने 250 मिली एम्पियर्स बनाया है। जैसे ही करंट यहाँ पे इंक्रीज़ होगा तो इसकी जो बूस्टिंग पावर है वो भी थोड़ी थोड़ी इंक्रीज़ होती रहेगी। जितना कम करंट होगा उतना ये कम बूस्ट करेगा।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें। इससे आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग। Thank you.